गुर्णाने के दिव यूनिवस्टी से इनोंने किया है Maths, Physics and Computer Science main subject हैं तीनों ही तीन साल अगर आपने पड़े हुए हैं तो आपके सारे ही Major subject बन रहे हैं लेकिन आपको Major subject प्रैफर कौन सा करना चाहिए Maths Maths को आप नहीं छोड़ना चाहिए आपने दूसरा question पूछा है कि I thought कि after BID असी सिर्फ TGT teacher ले ही apply कर सकते हैं not for PGT देखे PGT के लिए अगर आपने Maths की MSC कर ली है तो आप Maths के TGT plus PGT के लिए दोनों के लिए eligible हो आप कर सकते हो यह wrong है आपकी बात जो आप सोच रहे हो कि आप PGT के लिए eligible हो लेकिन आपको उस subject में post graduation की हुई होने चाहिए for example math की example दी है अगर computer science है तो MCA आपकी की हुई होने चाहिए तो आप PGT computer science में जा सकते हो physics में की हुई है तो आप physical science में जा सकते हो अब आपको यह choose करना है कि आपने तीनों में से तीनों आपके major बनते हैं तो मेरे लिए best कौन से है best क्योंकि job इसकी जादा है यह बनते हैं physics आप लेते हो तो आपको PGT के लिए ही जाना परेगा TGT के लिए TGT के लिए eligible नहीं हो क्योंकि integrated subject है एक science और पढ़ी होनी चाहिए वो chemistry biology आपने नहीं पढ़ी आप सिर्फ यह subject लेते हो physical science B.Ed. में तो आप PGT के लिए eligible हो उसके बाद आपको MSC भी physical science C.C. में करनी पढ़ेगी that is why इसको discourage कर सकते हैं अगर आप सोचते हो इसमें interest है knowledge है ज्यादा तो इसको prefer भी कर सकते हैं computer science में आप TGT के लिए eligible हो MSC कर लिए है तो MCA कर लिए है तो आप PGT के लिए eligible है तो आपका ये wrong belief है आप prefer क्या करना चाहते हो वो आपने देखना है क्योंकि इसके additional science के देने मेरे ख्याल में difficult है तो maths computer आपका मेरे ख्याल में बन रहा है best इसके लावा language ले सकते हो आपके पास है तो language के additional paper आपको देने पढ़ेंगे तीन साल के B.A.D. के साथ ही हो जाते हैं लेकिन गुनाने देखर university करवाती है कर नहीं करवाती है ये clear नहीं है अभी तक तो मेरे ख्याल में सर प्लीज इसके बारे में clear कर दो math and science I think वदिया combination है यहां पर आपने कहा science के लिए आप eligible नहीं हो क्योंकि two sciences आपने नहीं फिल की पड़ी हुई मैं जब पीछे बताया हूँ math यह ऐसा आप eligible math नहीं आपको छोड़ना चाहिए combination है but sir vacances जिस दियां ज्यादा निकल दियां हन उस दे accordingly दस दो math ज्यादा है ज्यादा निकल दियां हन दूसरा है कि language की है वो आपको language करनी पड़ेगी otherwise science के लिए eligible बनने के लिए अगर पंजाबी university ये पंजाबी university करवाती है तो ठीक है otherwise मेरे ख्याल में आप science के लिए eligible नहीं बन रहे है पता कर लेना चाहिए तो computer science फिर बन रहा है आपका के computer science के बाद क्योंकि आपको कोई भी extra additional paper नहीं देना पड़ेगा TGT के लिए आप direct computer science के लिए eligible होती हो उसके बाद अगर कोई university आपको additional paper bio जाँ chemistry करवाती है if possible मेरे ख्याल में नहीं है ये तो फिर आप बाद में additional paper science के दे सकते हो ये long way है that is why आपका maths और computer science ही नजदीक बन रहा है तो ये चनौन medical की तहर में which computer science subject ये मेरे खिल में next question है पता नहीं है okay thank you